नमस्कार दोस्तों, जिस घर में महिलाएँ, बहनें सुबह उठकर जल्दी खाना बनाती हैं, घर की साफ़ सफ़ाई करती हैं तो यह वीडियो के माध्यम से आपको पता चल जाएगा कि लक्ष्मी जी किसके घर में निवास करती हैं और वो कौन सा घर है जिसके घर में कभी गरीबी की चपेट में नहीं आता है। हमेशा एक मैं आप लोगों को कथा सुनाने जा रही हूँ, जिससे आपको पता चल जाएगा कि लक्ष्मी जी किसके घर में निवास करती हैं और किसके घर से रूठ कर चली जाती हैं। बहुत समय की बात है, नारद मुनि आकाश में टहल रहे थे। तो वह टहलते टहलते कुछ दूर तक चले गए तो नीचे उन वो देखते हैं क्या कि एक बहुत ही गरीब आदमी ज़ोर ज़ोर से रो रहा था और वो अपनी फ़सलों को देख रहा था और बहुत परेशान था। उसका दुख और परेशानी नारद मुनि से देखा नहीं गया और वो धरती पे उतर आए और उस आदमी के समीप जाकर पूछते हैं कि भाई, तुम इतना क्यों रो रहे हो? तुम्हारी ज़िंदगी में कौन सा ऐसा दुख है? तुम मुझसे बताओ, अगर मेरे समस्या का समाधान कर सकता हूँ। तो वो व्यक्ति अपना सारी व्यथा नारद मुनि को बताता है कि उसकी पत्नी जब थी तो घर में किसी चीज़ की कमी नहीं थी, उसकी पत्नी का देहांत हो गया और फिर उसकी बेटी ही घर का सारा काम करती थी और उसके लिए खाना भी बनाती थी। तो उसके घर में बहुत ही ज़्यादा दरिद्रता आ गई है और लक्ष्मी जी उसके घर से रूठ कर चली गई हैं। तो नारद मुनि बोलते हैं कि मैं आपकी समस्या का समाधान ज़रूर करूँगा, आप मेरा इंतज़ार कीजिएगा। यह कह के नारद मुनि अंतर ध्यान हो जाते हैं और वह सीधे माता लक्ष्मी के पास जाते हैं और जाकर के माता लक्ष्मी को करते हैं प्रणाम और बोलते हैं कि माता लक्ष्मी, मैं आपके समक्ष एक प्रश्न लेकर के आया हूँ और बहुत उम्मीद लगा के आया हूँ कि आप मेरे इस प्रश्न का उत्तर देंगी। तो माता लक्ष्मी बोलती हैं कि आप तो भगवान विष्णु के साथ रहते हैं तो आपको मेरे प्रश्नों का उत्तर आपके प्रश्नों का उत्तर तो भगवान विष्णु अच्छी तरह से दे सकते हैं तो फिर आप मेरे पास क्यों आए हैं? तो नारद मुनि बोलते हैं कि नहीं माता, आप ही मेरे प्रश्नों का उत्तर दे सकती हैं। मैं एक व्यक्ति से मिलकर आया हूँ जो बहुत ही ज़्यादा दुखी और परेशान है तो मैं उसकी समस्या का समाधान करना चाहता हूँ। तो माँ, मैं उससे वादा कर चुका हूँ कि मैं उसकी समस्या ज़रूर से ज़रूर उसकी समस्या का समाधान करूँगा। तो आप मेरी इस उलझन को दूर करिए। तो माता लक्ष्मी माता बोलती हैं कि नारद जी, मैं आपको एक कथा सुनाती हूँ और जब ये कथा समाप्त हो जाएगी तो फिर उसके बाद अंत में मैं आपको बताऊँगी कि उस आदमी के साथ ऐसा क्यों हो रहा है।
एक नगर था, नगर में एक घर था, घर में एक व्यक्ति था जिसका नाम था श्याम, जो बहुत आलसी था और दिन रात चारपाई पे सोया रहता था। वो उठता भी नहीं था। वो एक करवट जैसे सोता था तो वो रात भर वैसे का वैसा ही सोया रहता था। उसकी पत्नी जब उसके समीप आती थी तो वो पत्नी के तरफ़ अपना पीठ कर देता था और बस आलसी में सोया रहता था। उसकी पत्नी देखकर समझ गई थी कि ये ज़िंदगी में कुछ करेगा नहीं, बस ऐसे ही चारपाई पे सोया रहेगा। देखते देखते दिन बीतता चला गया। एक दिन उसकी पत्नी आकर के उसको बोलती है, स्वामी, आप दिन रात सोए रहते हैं, आप अपने शरीर को भी नहीं हिलाते हैं तो आप चारपाई पे बैठे बैठे ही कोई काम क्यों नहीं कर लेते? वो व्यक्ति सोचने लगता है। वो दो चार घंटा सोचता है, फिर उसके बाद बहुत खुश होकर के अपनी पत्नी से बोलता है, सोच लिया हूँ कि मुझे बैठे बैठे क्या करना है। तो उसकी पत्नी जल्दी से किचन में जाती है और एक थाली में आलू और प्याज लेकर के आती है और उसके सामने रख देती है कि स्वामी, आप बैठे बैठे ये सब्ज़ी को काट दीजिए। उसका पति सब्ज़ी की ओर ध्यान नहीं देता है और फिर वो अपने सोच पे ही कायम रहता है। फिर वो सब्ज़ी का थाली रखकर उसकी पत्नी चली जाती है दूसरा काम करने के लिए। जब वो एक घंटे बाद आती है तो वो क्या देखती है कि उसके पति चार पाँच मक्खी मारे कर रखे रहते हैं और कूद कूद कर मक्खी मारने का प्रयास करते हैं। तो उसकी पत्नी बोलती है, स्वामी, आप ये क्या कर रहे हैं? तो उसके पति बोलते हैं कि मैंने देखो कितना बड़ा काम कर दिया है। मैं पाँच से दस मक्खी मार चुका हूँ और मैं बहुत जल्दी ही एक हज़ार मक्खी मारूँगा। और वो इस कार्य के लिए तन मन से जुट जाता है और धीरे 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 करते करते वो एक हज़ार मक्खी को मार गिराता है। और वो व्यक्ति इतना ज़्यादा खुश हो जाता है, इतना ज़्यादा खुश हो जाता है कि उसको खुशी बर्दाश्त नहीं होता है और वह पूरे नगर में घूम घूम कर चिल्ला चिल्ला के कहता है कि मैंने एक हज़ार को मार गिराया, एक हज़ार को मार गिराया। नगर के वासी उसकी आवाज़ सुनकर डर जाते हैं क्योंकि पास के जंगल में बहुत सारे दुष्ट राक्षस थे, जिससे गाँव वाले बहुत ही ज़्यादा परेशान थे। तो वो लोग सोचते हैं कि इतना ये बहादुर है कि एक साथ एक हज़ार राक्षस को मार गिराया। इसके मतलब है कि इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा शक्ति है, इससे भाई बच के रहना पड़ेगा। इसलिए उन लोग एक हज़ार मार उसका नाम रख दिए, एक हज़ार मार, एक हज़ार मार के नाम से वो वहाँ पे प्रसिद्ध हो गया। धीरे धीरे ये बात राजा तक जाती है और राजा सोचने लगता है कि इतना ताकतवर इंसान मेरे नगर में है तो मैं उसको अपने सेनापति के रूप में, मैं अपने सेना में मैं उसको शामिल करूँगा। तो फिर वो उसके राजा के सैनिक जाते हैं उस व्यक्ति के घर जिसका नाम श्याम था, उसको लेकर के आते हैं राजा के पास। पहले तो वो नहीं आ रहा था, बहुत डर रहा था कि मैं नहीं जाऊँगा राजा के सामने। उसकी पत्नी भी बहुत ही ज़्यादा डरने लगती है कि क्यों राजा के सामने मेरे पति को लेके जा रहे हैं सब। तो वो बोल, वो लोग बोलते हैं कि आपके पति बहुत ही ज़्यादा बहादुर है, एक हज़ार मार है, एक हज़ार व्यक्ति को ये, एक हज़ार राक्षस को मार चुके हैं, इनके अंदर बहुत शक्ति है। तो राजा जी इनको बुलाए हैं सेना के सेनापति के पद पे नियुक्त करने के लिए।
क्योंकि राजा को शंका था कि बगल पड़ोसी राज्य उस राज्य पे हमला करने वाला था, इसीलिए उनको एक ताकतवर सेनापति की तलाश थी। तो फिर क्या होता है कि वो उस श्याम को अपने सेनापति के पद पे नियुक्त कर दिया जाता है। तो वो जो श्याम था वो बहुत ही ज़्यादा खुश होकर घर वापस आता है और अपनी पत्नी को खुश खुश होकर बताता है कि आज मुझे बहुत ही बड़ा सफलता मिल गया है। राजा मुझे सेनापति के रूप में मुझे सेना का सेनापति बना दिए हैं और मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ। कल युद्ध है और मुझे कल जल्दी जाना होगा राजमहल में। उसकी पत्नी ये बात सुनकर बहुत ही ज़्यादा डर जाती है और वो सुबह सुबह उठकर अपने पति को घोड़े से बाँध देती है, बहुत ही मजबूती से। तो उसके पति बोलते हैं कि तुम मुझे इतने मजबूती से क्यों बाँध रही हो? तो वो उसकी पत्नी बताती है कि मैं आपको इसलिए बाँध रही हूँ ताकि आप उत्साह में पैदल ही न चले जाएँ युद्ध करने के लिए, इसीलिए मैं आपको घोड़े के साथ बाँध रही हूँ। तब तक सेनापति लोग आ जाते हैं। उसकी पत्नी को ये डर था कि अगर मेरे पति अगर सेना में जाएँगे और युद्ध नहीं करेंगे तो गुस्सा में आकर राजा मेरे पति की हत्या न कर दे। इस डर के वजह से वो अपने पति को घोड़े के साथ बाँध रही थी। तब तक सेना आ जाती है उसको लेने के लिए एक हज़ार मार को और एक हज़ार मार को लेकर सेनापति चल से एक हज़ार मार सेना के साथ युद्ध भूमि में चला जाता है। दोनों सेना आमने सामने खड़ी हो जाती है और जैसे ही शंख बजता है, दोनों सेना आपस में युद्ध शुरू कर देते हैं और ये जो था एक हज़ार मार चुपके से जंगल में जाकर छुप जाता है। लेकिन एक हज़ार मार का जो सेना लोग थे वो बहुत ही ज़्यादा ताकतवर थे और सामने वाले सैनिक को मार भगाए। युद्ध में विजेता हुआ तो एक हज़ार मार जल्दी से आकर सेना में शामिल हो गया और सभी आ गए राजमहल में। तो राजा जी सबका स्वागत करते हैं और एक हज़ार मार को बहुत ही ज़्यादा मतलब इज़्ज़त देते हैं, मान सम्मान देते हैं और पूछते हैं कि आपकी सफलता का राज क्या है। आप सभी को बताइए कि आपकी सफलता का क्या राज है। आप इतने बहादुर हैं और मेरे नगर में रहते थे और किसी की नज़र नहीं पड़ी आपके ऊपर, तो आपकी सफलता के पीछे किसका हाथ है? क्योंकि मैंने सुना है हर सफल व्यक्ति के पीछे उसकी पत्नी का हाथ होता है। तो वो श्याम बोलता है कि जी राजा जी, आप सही बोल रहे हैं, मेरी सफलता के पीछे मेरी बहादुर और समझदार पत्नी का हाथ है। आप साइड में आइए, मैं आपको अपनी सारी अब कहानी बताता हूँ कि मैं कैसे इतना बहादुर बना। तो राजा बोलते हैं कि नहीं, तुम सभी के समक्ष अपनी वीरता की कहानी बताओ। तो राज वो हज़ार मार बोलता है कि नहीं, मैं आपको अपनी कहानी सबके सामने नहीं बताऊँगा, आपको मेरी कहानी जानने के लिए मेरे घर चलना होगा।
तो राजा जी श्याम के साथ उसके घर जाते हैं। वहाँ जाके देखते हैं कि उसकी पति बड़ी बेसब्री से अपने पति का इंतज़ार कर रही होती है। वो राजा जी को देखकर और अपने पति को देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश होती है और बहुत ही आदर सत्कार से उनको अपने घर में लाती है और बहुत ही अच्छे अच्छे पकवान बना करके राजा को और अपने पति को खिलाती है। वो पकवान आधा बना चुकी होती है, बस थोड़ा बहुत काम रह गया था तो वो उसको भी खत्म करके फटाक से राजा को और अपने पति को कई तरह के अच्छे अच्छे पकवान परोसती है और उनको अच्छे आदर सत्कार भाव से खिलाती है। तो राजा जी बोलते हैं कि हज़ार मार तुमने तो बताया नहीं अपनी शक्ति का राज, तुम तो यहाँ पे मेरा आदर सत्कार कर रहे हो। तो हज़ार मार बोलता है कि अभी मैं बता रहा हूँ, मेरी सफलता का राज मेरी पत्नी है, जो सुबह में उठती है जल्दी और जल्दी उठकर पूरे घर की साफ़ सफ़ाई करती है और खाना।